ATL का SIM अगर आप यूज़ करते हो और अभी आपने कोई नया फोन ले लिया है आप लेने वाले हो जिसमें E-SIM सपोर्ट करता है जैसे की आईफोन हो गए, सैमसंग के फोन हो गए और भी बहुत सारे फोन हैं जिनमें E-SIM चलता है तो अब अगर आप अपने पुराने SIM को E-S लिकल SIM, E-SIM में Convert करना चाहते हो तो उसके लिए सबसे important चीज है आपका Gmail आपका Gmail ID है वो Airtel के पास Register होना चाहिए अब आपको कैसे पता चलेगा कि भाई आपका Gmail ID है वो Airtel के पास Register है कि नहीं है और अगर Register नहीं है तो फिर उसको Register कैसे करें देखो आप अपना जो already Mobile Number से उसको Login कर लो अंदर आप जाओगे Profile Section में Example आप यहाँ पे देख सकते हो Screenshot Profile Section में आपको दिख जाएगा कि आपका Gmail वहाँ पे Register है कि नहीं है इस वीडियो से पहले मैंने भी अपना चेक किया था मेरा भी Gmail Register नहीं था मैंने वहाँ पे Register किया जब आप Profile Section में करके Verify का Option आएगा उस पे Tap करोगे आपके Gmail ID पे एक verification link आएगा वहाँ से आप उसको verify कर दोगे और आप अपने ATL के app को close करके reopen करके जाके Profile Section में देखोगे तो आपका जो Gmail है वहाँ पे Register हो जाएगा अब in case कोई problem आ जाती है कि यहां से Gmail Register करने पे आपका Gmail अपडेट नही हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है आप ATL को call करके help line number पे 198 या 121 पे आप call करके उनको बोलो कि मुझे अपना जो SIM है वो eSIM में convert करना है तो मुझे अपना Gmail ID register कराना है तो आप उनको अपना Gmail ID बताएंगे वहाँ से भी वो आपका Gmail ID register कर देंगे अब आपने जो अपना Gmail ID ह वो अभी register किया है या तो आपने call करके करवाया है या आपने app के अंदर जाके खुद से किया है तो आपको 24 गंटे का wait करना चाहिए क्यों क्यों कि देखो अभी आपने अपना Gmail ID update किया है तो आप 24 गंटे के लिए 24 गंटे लग जाते हैं ऐसा मैंने experience किया है मैंने एक-दो SIM Airtel के convert किये थे e-sim में तो अगर आपने अभी अपना Gmail ID register किया है तो आप 24 गंटे का कम से कम wait कर लो already पहले ही register था तो अभी मैं आपको आगे process बताने वाला हूं कि कैसे e-sim में convert करना है लेकिन अगर आपका Gmail ID अभी register किया है तो 24 गंटे का wait कर लो उसके बाद वो process करना अब Gmail ID आप लिखके one to one पे send कर दोगे उधर से आपको system generated reply आजाएगा जो आपने SMS किया है आपसे confirmation पूछेगा वो confirm लिखवाएगा one to या जो भी लिखवाएगा confirmation के लिए वो आप लिखके resend कर देंगे message या आपको Airtel से system generated call भी आ सकता है कि आप अपना SIM को e-sim में convert करना चाहत हो तो one to या जो भी press करना है वो आप कर देंगे उसके बाद क्या होगा कुछ time के अंदर ही आपके जो Gmail ID है उस पे Airtel की तरफ से QR code आ जाएगा जिस QR code के थरू आप अपने physical SIM को e-sim में convert कर सकते हो अब आपको करना क्या है जब आपके Gmail ID पे वो Airtel की तरफ से QR code आ जाएगा तो जो भी आपका नया phone है iPhone है Samsung का है जो भी phone है आप उस phone की setting में जाएंगे setting में जाने के बाद SIM card का option आता है या connectivity का जहां भी option आता है वहाँ पे e-sim का आपको एक option मिलेगा e-sim के option पे अंदर आप जाओगे तो आपको QR code scan करने का option मिलेगा तो आप अपने नए वाले phone से QR code जो आपकी Gmail ID पर आया है उस QR code को scan करोगे दो तिनी steps आपके सामने आ जाएंगे और जैसे ही आप वह steps को complete करोगे आपका जो e-sim में वो activate हो जाएगा आपके नए वाले phone में अब इस process में 4-5 गंटे लग सकते हैं मतलब QR code scan करने के बाद जो steps आएंगे वो आप complete करोगे उसके आप अपने पुराने airtel के physical sim को e-sim में convert कर सकते हो तो यह simple सा process है simple तरीके से मैंने आपको बताने की कोसिस करी है hopefully आपको यह video अच्छा लगा होगा लगा है तो like ज़रूर कर देना चैनल पे नहीं हो तो subscribe करके bell icon press कर लेना ऐसे और वीडियो देखने के लिए और आप चाहू तो मुझे instagram पे भी follow कर सकते हो उसका link आपको नीचे description में मिल जाएगा मैं मिलता हम आपसे एक नए वीडियो मे तब तक के लिए thank you bye bye